ये आकाशवाणी है। हौसले कार्यक्रम के अंतर्गत लीजिए सुनिए एहसास का पक्ष विषय पर बातचीत वरिष्ठ अधिवक्ता और समाज सेवी श्री संतोष कुमार रोंगटा जी से। श्रोताओं, मैं kirti baid। रोंगटा जी, वकील का पेशा बहुत तर्क वितर्क और सतर्क रहने का है। आपने कब और क्यों सोचा कि वकील बनना है?
मैंने इस पेशे को बचपन से ही चुना अपने लिए और इसका कारण ये था कि मैंने चारों तरफ समाज में ये देखा, अपने विद्यालय में देखा, अपने परिवार में देखा कि किस तरह से दृष्टिबाधिता के कारण, दिव्यांगता के कारण भेदभाव होता है। परिवार से ये भेदभाव शुरू होता है और समाज के हर स्तर पर वो इस भेदभाव का सामना हम सबको करना पड़ता है। तो मुझे लगा कि ये पेशा एक ऐसा है जिससे हम न्यायिक संघर्ष के माध्यम से इस भेदभाव को समाप्त करने का यत्न कर सकते हैं और दृष्टिबाधितों और दिव्यांगों के अधिकारों की सुरक्षा कर सकते हैं।
तो कहते हैं कि वकील सूरत से सीरत का पता लगा लेते हैं। आप किसी की सीरत को कैसे पहचानते हो?
देखिए, मैं इस बात से कीर्ति जी सहमत नहीं हूँ आपकी कि सूरत से सीरत पहचानी जाती है।
जी। हम्म।
सूरत से सीरत कभी नहीं पहचानी जाती। चर्चा परिचर्चा के माध्यम से ही हम किसी की सीरत पहचान सकते हैं।
हम्म।
सूरत से पहचान जो करता है वो धोखा भी खाता है। और अक्सर आपने अपने जीवन में, हम सबने अपने जीवन में ये देखा है कि जो चेहरे पे दिखता है वो सही इंडेक्स नहीं होता अंतर्मन का।
जी।
तो सीरत को जो पहचानने का जो मैंने हमेशा माध्यम चुना है और वकालत के पेशे का ये अभिन्न अंग है कि हम चर्चा परिचर्चा और जिरह के माध्यम से सीरत पहचानते हैं और सच निकलवाते हैं।
हम्म। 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 तो कोई ऐसा मुकदमा जिसमें दृष्टिबाधित होने के कारण आपको हार का सामना करना पड़ा हो और कोई ऐसा भी जिसमें ये दृष्टि बाधा नहीं बनी, नज़र वाले देखते रह गए और आप जीत गए?
देखिए, ऐसा कोई मुकाम नहीं रहा जहां दृष्टिबाधिता के कारण मुझे पराजय का सामना करना पड़ा।
हम्म।
हाँ, इतना अवश्य है कि जब मैंने व्यवसाय प्रारंभ किया था तब शुरू में न्यायाधीश से लेकर वकील साथियों के साथ साथ क्लाइंट्स से भी इस तरह का एक अविश्वास कि दृष्टिबाधिता के कारण हम डिलीवर नहीं कर पाएंगे, सफल नहीं हो पाएंगे, ये एक अविश्वास था और वो सबसे बड़ी चुनौती थी जिसको हमने अपनी क्षमता के माध्यम से जो अवसर मिले उनको सही प्रयोग करके और अपनी क्षमता के माध्यम से न्याय दिलवा के क्लाइंट्स को हमने उस नकारात्मक दृष्टिकोण को बदला है।
हम्म। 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 हम्म।
जब वकालत के पेशे की शुरुआत की तो मैंने शुरुआत भूमि संबंधी विवादों से की।
हम्म। हम्म।
तो आप जानती हैं कि भूमि से संबंधित विवादों में, भूमि से संबंधित मुकदमों में जो भूमि की स्थिति है, उसकी लोकेशन है, उसकी जो बाउंड्रीज़ हैं और उसका जो नक्शा है मौके का, वो काफ़ी महत्वपूर्ण कई बार होता है लोगों की निगाह में।
हम्म। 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 जी।
अब चुनौती ये थी कि किस तरह से उस नक्शे को, उसकी भूमि की स्थिति को बिना देखे किस तरह से उसको समझा जाए और उसको प्रस्तुत किया जाए।
हम्म। जी।
शुरू में मुझे भी लगता था कि ये कोई चुनौती है, लेकिन चुनौती के रूप में कभी मेरे सामने प्रस्तुत इसलिए नहीं हुई कि मैंने जो नक्शे को, भूमि की स्थिति को समझा, वो मैंने अपने हाथों के माध्यम से समझा, डायरेक्शंस के माध्यम से समझा, लोगों से जो हमारे ब्रीफिंग साथी थे, काउंसिल साथी थे, हमारे सहयोगी, उनसे समझा कि फ़र्ज़ कीजिए टेबल को मैंने मान लिया ज़मीन जिस भूमि के विषय में, फिर इससे मैंने सारा लोकेशन समझी कि राइट साइड में ये है, इतनी चौड़ाई पे ये है, इतनी चौड़ाई पे वो है।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। हम्म। जी। हम्म। अच्छा। हम्म।
तो इस तरह से कभी भी उस माध्यम से जो मेरी समझ थी और उसके कारण जो मैंने प्रस्तुति की, उसमें कभी भी दृष्टिबाधिता के कारण ऐसा नहीं हुआ कि मैंने गलत प्रस्तुति की हो, मैंने गलत पक्ष रख दिया हो या उस कारण कोई नुकसान हुआ हो।
हम्म। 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 यानी जो नक्शा होता था वो आपके मस्तिष्क में होता था।
मस्तिष्क में आप एक बात और सोचिए कि आप दृष्टिवान होते हुए आप जब नक्शा देखती हैं तो आप भी तो दिमाग में ही बैठाती हैं ना नक्शे को।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल।
आप आंख से देखकर दिमाग में बैठाती हैं, हम हाथ से समझकर दिमाग में बैठा रहे थे।
जी।
अंतर सिर्फ इतना, माध्यम का अंतर है। और मैं आपको सच बताऊं कि मेरे जो शुरुआती साल थे, कानूनी व्यवसाय में ये कहा जाता है कि आपको अगर ब्रेक थ्रू नहीं मिलता तो आप सफल नहीं हो सकते, और अगर आपको जो अपॉर्चुनिटी मिल जाए उसको आप सही इस्तेमाल करें, आप रिजल्ट दे सकें, तो आपके लिए कोई भी मंजिल दूर नहीं है सफलता की।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म।
तो मैंने दिल्ली लैंड रिफॉर्म्स एक्ट के अंतर्गत जितने केसेस होते थे उस समय मैंने तीन साल के अंतराल में ही अपने शुरुआती प्रैक्टिस में अपने लिए एक स्थान बना लिया था।
हम्म। हम्म। दृष्टिबाधितों के अधिकारों की एक लंबी लड़ाई भी आपने लड़ी है। आपके प्रयासों से किस तरह के बदलाव आए?
1980 में संघर्ष का प्रारंभ राष्ट्रीय स्तर पर कह सकते हैं दृष्टिबाधितों और दिव्यांगों के अधिकारों का, जिसका नेतृत्व मैं कर रहा था और तब से मैंने वो संघर्ष लगातार जारी रखा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस समय जो एक नकारात्मक दृष्टिकोण था वो ये था कि दृष्टिबाधित जो है वो आश्रमों में ही रह सकते हैं, मंदिरों में रहेंगे, संगीत कर लेंगे, इसके अलावा उनकी समाज में कोई उपयोगिता नहीं है, बल्कि वो समाज में बोझ हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन उस संघर्ष के परिणाम स्वरूप न्यायिक संघर्ष, प्रशासन से संघर्ष, सिविल जितने भी परमिसिबल मीन्स हैं उनके माध्यम से जो संघर्ष चला, एडवोकेसी चली, उसके परिणाम स्वरूप जो बदलाव आया, आप सोचिए कि कहाँ एक और दृष्टिबाधितों को केवल संस्थाओं की, आश्रमों की चार दीवारी में रहने वाला व्यक्ति, वहीं तक सीमित करने वाला व्यक्ति सामाजिक बोझ के रूप में देखा जाता था, वहाँ इस संघर्ष के परिणाम स्वरूप हमने सिविल सर्विसेज के दरवाजे तक खुलवा दिए।
हम्म। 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 हम्म।
एक वो जो विभाजक रेखा खींची हुई थी उस समय, दानी और दान लेने वाला, उसकी विभाजक रेखा हमारे और समाज के बीच से मिटती जा रही है।
हम्म। जी। हम्म।
मैं ये तो नहीं कहूँगा ख़त्म हो गई है, ये लंबा संघर्ष है, लेकिन काफ़ी हद तक वो रेखा बहुत धूमिल हो गई है।
हम्म। हम्म। ऐसे में कानून जो हमारी ताकत है, दृष्टिबाधितों के लिए बनाए गए कानूनों में क्या आज भी बदलावों की गुंजाइश है?
देखिए, कानून एक इवॉल्विंग चीज़ है।
हम्म।
कोई भी नीति, कोई भी कानून सामाजिक परिवेश के बदलाव के साथ उसको भी बदलना पड़ता है।
हम्म।
उन्नीस में पहला कानून आया दृष्टिबाधितों और दिव्यांगों के अधिकारों पर, और उसके बाद UN convention on the rights of persons with disabilities को जब हमने रेटिफाई किया भारत ने, तो उसके बाद दूसरा कानून 21 साल के अंतराल में ही आ गया 2016 में, नया कानून।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
अब चुनौतियां जिस जिस तरह से बदलती जा रही हैं, कोविड के कारण आप देख रहे हैं जीवन शैली किस तरह बदली है, नई नई चुनौतियां आई हैं, तो डिजिटलाइजेशन हो रहा है।
हम्म।
तो अब आप ये सोचिए कि कई चीज़ें बदलनी होंगी, एक्सेसिबिलिटी के कॉन्सेप्ट को और सुदृढ़ करना होगा। सामाजिक विषयों से संबंधित सभी कानूनों की एक समस्या है कि इम्प्लीमेंटेशन को लेकर जो मैकेनिज्म है, एनफोर्समेंट को लेकर जो मैकेनिज्म है, वो जरा काफ़ी कमज़ोर रहते हैं और यही चुनौती इसमें भी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमें लगता है, लेकिन हालांकि फिर भी जो नया हमारा कानून है काफ़ी सशक्त है, काफ़ी वो टीथ वाला है, और अगर उसका उपयोग करके अभी तक हम लोगों ने पिछले वाले कानून को भी और इस वाले कानून को भी न्यायालय से जो प्रेसिडेंट्स आए हैं उसके कारण बहुत सकारात्मक परिवर्तन आए हैं और बहुत सकारात्मक प्रेसिडेंट्स भारत में न्यायिक प्रेसिडेंट्स पैदा हुए हैं, जिससे दृष्टिबाधितों और दिव्यांगों के अधिकारों का संवर्धन हुआ है, रक्षा हुई है और उनको एडवांस किया गया है।
हम्म। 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 हम्म।
देखिए, मैं एक बात और आज आपके इस कार्यक्रम के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि जहाँ तक कानून और न्यायिक निर्णयों का सवाल है, भारत में जिस तरह का सकारात्मक निर्णयों का, न्यायिक निर्णयों का भंडार है हमारे दिव्यांगों के अधिकारों पर, वो अनपैरेलल है।
जी। हम्म। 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 अच्छा।
सबसे विकसित देशों तक में इतना दिव्यांगों के पक्ष में निर्णय नहीं आए हैं, कानून की व्याख्या इतनी सकारात्मक नहीं हुई।
हम्म। ये तो बहुत अच्छी बात है। आपका सपना क्या है जो पूरा नहीं हुआ? क्या सपना है जो आप पूरा करना चाहते हैं?
देखिए, मैं ये मानता हूँ कि हर व्यक्ति को सपने हमेशा बड़े देखने चाहिए।
जी।
विकास की कुंजी बड़े बड़े सपने देखने में ही है। मेरा सपना ये है कि एक ऐसे समाज की संरचना हो जिसमें स्वभावतः समाज में दृष्टिबाधिता और दिव्यांगता के आधार पर कोई भेदभाव न हो, दृष्टिबाधितों और दिव्यांगों को समान रूप से गुणात्मक शिक्षा मिले, दृष्टिबाधितों और दिव्यांगों को समान रूप से उनको रोजगार मिले, सामाजिक सुरक्षा का अधिकार मिले, उनको जितने भी सरकारी योजनाएँ हैं, उनका पूरा अंतिम व्यक्ति तक उनको पूरा लाभ पहुँचाया जाए।
हम्म। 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 हम्म।
और ये सपना पूरा होने में हमें लगता है कि जब तक ये सृष्टि चलेगी, तब तक इस सपने को पूरा करने के लिए एक लगातार प्रयास व्यक्ति और व्यक्तियों के समूह को करता रहना पड़ेगा।
हम्म। जी, तो आपसे बातचीत करके बहुत अच्छा लगा। तो श्रोताओं, ये था हमारा कार्यक्रम हौसले एहसास का पक्ष विषय पर हम बातचीत कर रहे थे वरिष्ठ अधिवक्ता और समाज सेवी श्री संतोष कुमार रोंगटा जी से। अगले गुरुवार आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए kirti baid को अनुमति दीजिए। नमस्कार।